अंधा सांप। अंधा सांप देखने में केंचुए जैसा लगता है, लेकिन इसका रंग अधिक गहरा होता है और सारे शरीर पर कोरछादी शक्ल बने होते हैं। इसकी लंबाई 160 और 1700 मिलीमीटर के बीच होती है। प्राय यह सड़े गले कूड़े कचरों के गड्ढों में मिलता है। इसमें विष नहीं होता। ये सर्प प्राय अंडे देने वाले होते हैं। अंधे सांप की पूंछ का सिरा कुंद होता है तथा उसके अंत में एक छोटा बिंदु सा बना रहता है। नर्म मिट्टी में तेजी से बिल बनाने की इनकी दक्षता अपूर्व होती है। इनकी चाल भी धीमी होती है। अधिकतर अंधे सांप अपनी पूंछ का कांटा गड़ाकर झटका लेते हुए आगे बढ़ते हैं। अक्सर ये अपने मुंह को खोलते और बंद करते रहते हैं, जिससे ऐसा जान पड़ता है कि ये आक्रमण को आतुर हैं। इन सांपों का आहारा मुख्यतः नर्म शरीर वाले कीड़े और उनके लार्वे हैं। महेंद्र मुखर्जी एवं दास जैसे सर्प विशेषज्ञों ने कहा है कि इन सांपों में भित्तिकास्थि युग्मित होती है और इन सांपों के सिर के ऊपर बड़े राष्ट्रमी, नासिया तथा नेत्र पूर्वी विशक्ल होते हैं। इनकी देह पर तैल ग्रंथियां बनी होती हैं। टिफिलॉप्स पेड़ों की नीची जगहों में यह अक्सर पाया जाता है, इसी से जंतु विज्ञान में इसका नाम टिफिलॉप्स ब्रामिनस पड़ा। यह सांप उष्णकटिबंधीय तथा उपोष्णकटिबंधीय प्रदेशों में भी पाया जाता है।